हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे वसंत भाग दो के ऊपर और इस पुस्तक के ऊपर हमने कुछ MCQ प्रश्नों को तैयार किया है और उन प्रश्नों को हम देखेंगे और आगामी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से हम अपना स्वमूल्यांकन भी करेंगे कि अब तक हमने जो टेक्स्ट बुक का अध्ययन किया है, शॉर्ट नोट्स का जो अध्ययन किया है, वो कितना हमने अभी तक तैयार कर लिया है, उसका एक हम यहाँ पर एक तरीके से अभ्यास करेंगे। तो चलते हम बात करते हैं सीधे क्वेश्चन के ऊपर। पहला प्रश्न है कि हम पंछी उन्मुक्त गगन के किस विधा की रचना है। ऑप्शन दिया गया है कहानी, कविता, निबंध, नाटक। तो वसंत भाग दो का अध्ययन आपने अगर अच्छे से किया होगा तो इसका सही जवाब आपके दिमाग में आने लगा होगा। सही जवाब है ऑप्शन बी, कविता है हम पंछी उन्मुक्त गगन के। अगले क्वेश्चन पे हम बात करें तो अगला प्रश्न है कि हम पंछी उन्मुक्त गगन के कवि कौन है। यानी कि अब जैसा कि आपको पता चल गया कि ये कविता विधा में है तो इसके कवि कौन है। ऑप्शन दिया गया है शिव मंगल सिंह सुमन, शिव प्रसाद सिंह, नागार्जुन, भवानी प्रसाद मिश्र। तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते समय आपको ध्यान में रखना है कि आप फाइनल एग्जाम में बैठे हुए हैं, भले एक दूसरे से कोरिलेट करके एक क्वेश्चन हो, लेकिन आप यही मानकर चले कि हर प्रश्न आपके लिए नया है। तो हम पंछी उन्मुक्त गगन के लेखक का नाम, कवि का नाम आपके दिमाग में आ गया होगा। बिल्कुल सही जवाब है इसका ऑप्शन ए शिव मंगल सिंह सुमन इनका उपनाम है, इसको ध्यान में रखिए। अगला प्रश्न है स्वर्ण श्रृंखला और लाल किरण सी में कौन सा विशेषण है। आप देख रहे हैं कि दो शब्दों को यहां पर दिया गया है, स्वर्ण श्रृंखला और लाल किरण सी में कौन सा विशेषण है। क्योंकि आपने अगर टीजीटी, पीजीटी, एलडीसी के पेपर को देखा होगा तो इसमें व्याकरण के पोर्शन से भी बहुत सारे सवाल पूछे जा रहे हैं। तो हमने सोचा कि इस प्रश्न पत्र में भी कुछ कुछ वैसे ही सवालों को डाला जाए जिससे कि आपकी तैयारी हर तरीके से होती रहे। स्वर्ण श्रृंखला और लाल किरण सी के लिए ऑप्शन जो दिया गया है कि गुणवाचक विशेषण है, सार्वनामिक विशेषण है, परिमाण सूचक विशेषण है या फिर संबंधवाचक विशेषण है। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर कई बच्चों के दिमाग में आ गया होगा, सही जवाब है ऑप्शन ए गुणवाचक विशेषण, क्योंकि यहाँ पर गुण बताया जा रहा है स्वर्ण और लाल। अगला प्रश्न है भूखे प्यासे में कौन सा समास है। भूखे प्यासे में कौन सा समास है। अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय समास। तो आपने समास का अच्छे से अध्ययन किया होगा तो तुरंत आपके दिमाग में इसका सही जवाब आ गया होगा। सही जवाब है ऑप्शन सी द्वंद्व समास। ठीक है, भूखे प्यासे में द्वंद्व समास है, सही उत्तर हो गया इसका ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है दादी माँ किसकी कहानी है।
शिव प्रसाद सिंह, मार्कंडे, कमलेश्वर, अमरकांत। तो दादी माँ कहानी आपके पाठ्यक्रम में लगी हुई है और वसंत भाग दो में भी पढ़ना है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए शिव प्रसाद सिंह। अगला प्रश्न है, दादी माँ कहानी के पात्रों में किस पात्र का नाम नहीं है? किशन भैया, देबू की माँ, रामी की चाची या फिर सन्नो। चार ऑप्शन दिए गए हैं। दादी माँ कहानी के पात्रों पर आधारित प्रश्न है, तो अगर कहानी अच्छे से पढ़े होंगे आप, तुरंत आपके दिमाग में इसका सही जवाब आने लगा होगा। सही जवाब है ऑप्शन डी सन्नो। सन्नो के स्थान पर धन्नो शब्द अगर रहता तो ये दादी माँ कहानी के एक पात्र के रूप में हो सकती थी। अगला प्रश्न है, दादी माँ को नई कहानी की पहली कहानी किसने माना है? ऑप्शन दिया गया आचार्य रामचंद्र शुक्ल, रामविलास शर्मा, नामवर सिंह, बच्चन सिंह। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। दादी माँ का जो है कहानी, ये नई कहानी के दौर में भी शामिल रही है कि ये प्रथम कहानी है, कुछ आलोचकों ने माना है। सही जवाब है ऑप्शन डी बच्चन सिंह। वैसे आप लोगों के दिमाग में यह जरूर होगा कि नामवर सिंह ने आ, किस कहानी को पहली कहानी माना है, तो मेरे संकेत को समझ गए होंगे। वैसे मैंने लिख दिया परिंदे को। अगला प्रश्न है, सिंधु और ब्रह्मपुत्र यह दो ऐसे नाम हैं जिनके सुनते ही रावी, सतलज, ब्यास, चिनाब, झेलम, काबुल, कपीशा, गंगा, यमुना, सरयू, गंडक, कोसी आदि हिमालय की छोटी बड़ी सभी बेटियाँ आँखों के सामने नाचने लगती हैं। यह वसंत भाग दो के किस पाठ के अंतर्गत उल्लिखित है? ठीक है, उल्लिखित है किस पाठ के अंतर्गत? ऑप्शन दिया गया पर्वत की बेटियाँ, हिमालय की बेटियाँ, उत्तर भारत की बेटियाँ, भारत की बेटियाँ। तो सही जवाब है इसका, आप लोगों के दिमाग में आने लगा होगा, ऑप्शन बी हिमालय की बेटियाँ। और इसके लेखक कौन है उनका भी आप अपना ध्यान रखिए आगामी परीक्षा की दृष्टिकोण से। अगला प्रश्न है, हिमालय की बेटियाँ पाठ में, हिमालय की बेटियाँ पाठ में कुभा किस नदी का प्राचीन नाम है? जब इस चैप्टर को आप पढ़ेंगे तो कुभा शब्द का वहाँ पर प्रयोग किया गया है। किस आ, नदी का प्राचीन नाम है? ऑप्शन दिया गया है कपीशा, काबुल, चिनाब या ब्यास। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर कि वो है काबुल नदी को कुभा भी कहा गया है। वैसे काबुल आप जानते हैं कि एक देश की राजधानी भी है। ठीक है, ये सारी चीजें आप जान रहे होंगे। अगले प्रश्न पर बात करें तो अगला प्रश्न है, वसंत भाग दो के अंतर्गत हिमालय की बेटियां पाठ में कालिदास के विरही अपने मेघदूत से किस नदी के बारे में कहा था कि प्रेम का प्रतिपादन देते जाना तुम्हारी वह प्रेषित तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी। तो हिमालय की बेटियां में इसका उल्लेख किया गया है और ये किस नदी के बारे में कहा जा रहा है आपको बताना है। ऑप्शन दिया गया है बेत्रवती नदी, गंगा नदी, यमुना नदी, व्यास नदी। तो कालिदास और मेघदूत, इसको भी ध्यान में रखना है कि किस नदी का उल्लेख किया गया है। सही जवाब है ऑप्शन ए बेत्रवती नदी, जिसको कि बाद में बेतवा नदी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, चलते हैं आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे कि निम्नलिखित में से किसने नदियों को लोक माता कहा है? किसने नदियों को लोक माता कहा है? ऑप्शन दिया गया है सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, काका कालेलकर, नागार्जुन। तो नदियों को लोक माता किसने कहा? सही जवाब है ऑप्शन सी काका कालेलकर। आप लोगों ने अगर हिमालय की बेटियां चैप्टर अच्छे से पढ़ा होगा तो इन सारे तथ्यों को आप तुरंत याद कर ले होंगे और 11 नंबर क्वेश्चन तक आते आते आपको ये प्रैक्टिस सेट अच्छा लगने लगा होगा। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है कि राजा रानी शब्द में कौन सा समास है? अच्छा, एक चीज आप देखेंगे, अगर आप लोगों ने भी एनसीईआरटी की किताबों का अच्छे से अध्ययन किया होगा तो आप देखेंगे कि ज्यादातर किताबों में द्वंद्व समास के बारे में खूब चर्चा की गई है। ठीक है, तो राजा रानी में कौन सा समास है? जैसा कि मैंने उदाहरण में ही बता दिया, इसका सही जवाब है ऑप्शन सी द्वंद्व समास। ऑप्शन दिया गया था तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि। तो ध्यान में रखिए कि राजा रानी द्वंद्व समास के अंतर्गत है। ठीक है, आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। नदी दीन शब्द में कौन सी संज्ञा है? एक तो, तो बार बार देखिए आप विशेषण से सवाल आ रहा है, फिर संज्ञा से सवाल आ रहे हैं बहुत सारे, चाहे वो मेन क्वेश्चन पेपर को देखा जाए चाहे प्रैक्टिस सेट से देखा जाए, और इसके बाद समास से सवाल आ रहे हैं और फिर संधि से भी सवाल आ रहे हैं। इन तीनों चैप्टर्स को आप व्याकरण की किताब से जरूर ध्यान में रखिए। यहाँ पर सवाल पूछा गया कि नदी दीन शब्द में कौन सी संज्ञा है? ऑप्शन दिया गया भाववाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, संबंधवाचक संज्ञा, पदार्थवाचक संज्ञा। तो अनेक तरीके की संज्ञाओं का नाम यहाँ पर है। सही जवाब है इसका ऑप्शन ए भाववाचक संज्ञा। ठीक है, यहाँ पर दिन पे बड़ी की मात्रा होनी चाहिए थी तो और चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, अगर नदी के शब्द को उल्टा कर दिया जाए तो क्या हो जाता है, दीन शब्द। अब क्वेश्चन यहाँ पर सही रूप में फॉर्मेट हो रहा है कि दीन शब्द में कौन सी संज्ञा है। ठीक है, तो ऑप्शन इसका सही जवाब हो गया भाववाचक संज्ञा। थोड़ा सा आपको इसको ठीक से देखना है। चलते आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे कि यह धागे क्यों है मेरे पीछे आगे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पांव पर छोड़ दो। उपयुक्त पंक्तियां आपके पाठ्य पुस्तक वसंत भाग दो के किस पाठ से ली गई? तो ये पंक्तियां किस चैप्टर से ली गई हैं यहाँ पर पूछा जा रहा है। फूले कदम्ब, हिमालय की बेटियां, कठपुतली, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये पंक्तियां ली गई हैं ऑप्शन सी कठपुतली नामक कविता से। ठीक है, तो आपके दिमाग में कठपुतली के लेखक का नाम भी आ गया होगा। आगे हम बात करते हैं कि कठपुतली कविता में किस कवि ने कठ कठ कठपुतली कविता में कवि ने कुल कितनी कठपुतलियों की चर्चा की है। जब इस कविता को आप पढ़ेंगे तो एक तरीके से कठपुतलियां आपस में संवाद करती हैं और इसके ऊपर जो पंक्ति आई थी वो संवाद वाली पंक्ति ही थी। कितनी कठपुतलियों की चर्चा की गई है? ऑप्शन दिया गया है दो, तीन, चार या फिर कई। तो संवाद करते समय आपको लगेगा कि यहाँ पर दो हैं, लेकिन कई कठपुतलियों की चर्चा की गई है। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि कठपुतली कविता के लेखक भवानी प्रसाद मिश्र का संबंध किस सप्तक से है? तार सप्तक, दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक, चौथा सप्तक। भवानी प्रसाद मिश्र का संबंध किस सप्तक से है? आपके दिमाग में तुरंत इसका सही जवाब आ गया होगा कि ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि भवानी प्रसाद मिश्र को उनकी किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हुआ था? ऑप्शन दिया गया गीत फरोश, चकित है दुख, बुनी हुई रस्सी, खुशबू के शिलालेख। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार भवानी प्रसाद मिश्र को किस रचना पर मिला था? सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, बुनी हुई रस्सी। तो इन सभी क्वेश्चंस को बिल्कुल ध्यान में रखिए क्योंकि आने वाले समय में परीक्षाओं में ये पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न है कि मिठाई वाला के संदर्भ में सही नहीं है। मिठाई वाला जो कि वसंत भाग दो में एक चैप्टर लगा हुआ है, यह कहानी विधा में है। इसके कहानीकार भगवती प्रसाद वाजपेयी हैं। इसमें कहानीकार, इसके कहानीकार भवानी प्रसाद मिश्र हैं। चुन्नू और मुन्नू इस कहानी में दो बच्चे हैं। तो आप देख रहे हैं कि कई ऑप्शन दिए गए हैं, उन चारों ऑप्शंस में से आपको बताना है कि आखिरकार इसका सही जवाब क्या है। सही जवाब है सही नहीं है, यहाँ पर हमें बताना है। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब हो गया कि ऑप्शन इसके कहानीकार भवानी प्रसाद मिश्र हैं, ये बात क्या है, गलत है। बाकी कहानी में है, भगवती प्रसाद वाजपेयी ने इसको आ, लिखा है और चुन्नू मुन्नू इस कहानी के दो पात्र हैं, एक बच्चे के रूप में मौजूद है। अगला प्रश्न है, चुन्नू और मुन्नू मिठाई वाला कहानी में किसके पुत्र हैं? ऑप्शन दिया गया है राय अजय बहादुर, राय विजय बहादुर, राय अमर बहादुर, राय समर बहादुर। तो बस थोड़ा सा ध्यान में रखना है, नाम मिलते जुलते हैं यहाँ पर। सही जवाब हो गया ऑप्शन बी राय विजय बहादुर। अगला प्रश्न है कि मिठाई वाला पाठ में मुरली वाला कैसा साफा बांधता है या फिर बांधा है? कहानी में मुरली वाले की साफा की चर्चा की गई है तो वहीं से प्रश्न उठाया गया है। ऑप्शन है कि पंजाबी साफा, बीकानेरी साफा, हरियाणवी साफा, गुजराती साफा। तो इसका जो सही जवाब है, कहानी अगर अच्छे से आप पढ़े होंगे तुरंत इसका सही जवाब आ गया होगा ऑप्शन बी बीकानेरी साफा बांधा हुआ है।
अगला प्रश्न है कि दिव्या और अनिल किस पाठ के पात्र हैं? रक्त और हमारा शरीर, हमारा शरीर और रक्त, एनीमिया, विषाणु। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से हमें बताना है कि दिव्या और अनिल किस पाठ के पात्र हैं। तो यहाँ पर जो सही जवाब है इसका कि ऑप्शन ए, रक्त और हमारा शरीर। इस तरीके से इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए। आप देख रहे हैं कि ऑप्शन में जो ए और बी हैं इनके शीर्षक को क्या कर दिया गया है, थोड़ा सा यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। तो उस चीज को भी आपको ध्यान में रखना है कि अगर घुमा फिरा कर सवाल आए तो आपको शीर्षक भी याद होने चाहिए, नहीं तो फिर गलत हो सकता है वहां पर। इसीलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट दिया है। सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि रक्त और हमारा शरीर में दिव्या किस रोग से ग्रसित है? एनीमिया, मलेरिया, डायरिया, इनमें से कोई नहीं। तो दिव्या किस रोग से पीड़ित है या ग्रसित है? सही जवाब है ऑप्शन ए, उसको खून की कमी हो गई है, ठीक है, एनीमिया से। अगला प्रश्न है, रक्त की कमी से मनुष्य को क्या प्रभाव पड़ता है? हर समय थकान महसूस होना, किसी काम में मन नहीं लगना, भूख का कम लगना, उपरोक्त सभी। तो आप देख रहे हैं कि सही जवाब होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। सारे जो लक्षण है वो रक्त की कमी के वजह से हैं। तो ऐसे अगर ऑप्शन आप देखते हैं जहां उपरोक्त सभी रहता है तो लगभग 95% आंसर यही होता है। लेकिन एक कोशिश मेरी ये भी है कि आप सभी इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से चीज़ों को भी ध्यान में रखिए। हो सकता है कि फाइनल एग्जाम में ज़्यादा जरूरी सही है, यहाँ पर तो मान लीजिए प्रैक्टिस तो प्रैक्टिस होती है, ठीक है। चलते हैं आगे, बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, भानुमति का पिटारा किसे कहा जाता है? अगर हम रक्त और हमारा शरीर चैप्टर के आधार पर बात करें तो ऑप्शन दिया गया रक्त को, विटामिन को, प्रोटीन को, सफेद कणों को। तो भानुमति का पिटारा कहा जाता है ऑप्शन ए, रक्त को। खून को इस चैप्टर में भानुमति का पिटारा कहा गया है। यहाँ पर मुझे पाठ का नाम भी जोड़ देते तो और अच्छा हो जाता है यहाँ पर प्रश्न, लेकिन फिर भी यही है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस में कई बार क्या होता है कि चीजों को सीखा भी जाता है। तो सही जवाब इसका अभी आप ध्यान में रखिए, खून। अगला प्रश्न है, रक्त के किस भाग को वीर सिपाही कहा जाता है? इस चैप्टर में यही दिया गया है रक्त और हमारा शरीर में कि रक्त को फला भाग को वीर सिपाही कहा जाता है। ऑप्शन दिया गया है सफेद कणों को, लाल कणों को, प्लाज्मा को, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर कि सफेद कणों को वीर सिपाही कहा गया है। अगला प्रश्न है, लेटर बॉक्स, खंभा, पेड़ आदि पात्र वसंत भाग दो के किस पाठ में आए हुए हैं? मिठाई वाला, पापा खो गए, कठपुतली, फूले कदम। ठीक है, तो ये चारों ऑप्शन दिए गए हैं। आपको याद आ गया होगा कि लेटर बॉक्स, खंभा, पेड़ आदि पात्र के रूप में, प्रतीकात्मक पात्र के रूप में आए हुए हैं। ऑप्शन बी, पापा खो गए। पापा खो गए जो कि एक मराठी नाटक है। आगे बात करते हैं हम, पापा खो गए नाटक के नाटककार हैं रमेश तेंदुलकर, सचिन तेंदुलकर, विजय तेंदुलकर, राहुल तेंदुलकर। तो आप देख रहे हैं कि बस आप थो, आपको थोड़ा सा बस ध्यान में रखना है। सही जवाब है ऑप्शन सी विजय तेंदुलकर। विजय तेंदुलकर जो कि मराठी नाटककार के रूप में जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। ऑप्शन दिया गया है, शाम एक किसान कविता है, चिड़िया की बच्ची कहानी है, अपूर्व अनुभव संस्मरण, नीलकंठ संस्मरण। हमें बताना है कि सुमेलित नहीं है। आप लोग जैसे अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं, यहाँ पर अभ्यास भी कर रहे हैं, तो जब भी क्वेश्चंस को पढ़िए, फिर चारों ऑप्शंस को पढ़िए, फिर एक बार क्वेश्चन की तरफ मूव करिए कि क्या यहाँ पर पूछा जा रहा था। तो नीलकंठ संस्मरण नहीं है बल्कि क्या है, रेखा चित्र है। ठीक है, आगे पता चलेगा और इस पे सही जवाब है ऑप्शन यहाँ पर डी। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है इसका कि निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। ऑप्शन दिया गया चिड़िया की बच्ची जैनेन्द्र कुमार द्वारा, नीलकंठ महादेवी वर्मा द्वारा, भोर और बरखा मीराबाई द्वारा, विप्लव गायन रामकृष्ण शर्मा नवीन द्वारा। तो इसमें से सुमेलित नहीं है हमें बताना है। जिसका जो सही जवाब है यहाँ पर आप लोगों के दिमाग में आने लगा हो कि हमने तो ऊपर के तीनों पढ़ा है सही, नीचे का रामकृष्ण शर्मा के स्थान पर क्या है, बालकृष्ण शर्मा। ठीक है, बस शब्द का अंतर है, बाकी और कुछ अंतर इसमें नहीं है। तो इस टाइप से भी क्वेश्चंस को आप बिल्कुल ध्यान में रखिए। अगला प्रश्न है कि माधव दास वसंत भाग दो के किस पाठ से संबंधित है। माधव दास एक पात्र है और अब वो किस पाठ से संबंधित है हमें बताना है। चिड़िया की बच्ची, कठपुतली, दादी माँ, एक तिनका। तो इसका जो सही जवाब है, आप लोगों ने अगर अच्छे से पढ़ा होगा किताब को, तो सही जवाब हो गया ऑप्शन ए, चिड़िया की बच्ची से जुड़ा हुआ यह पात्र माधव दास। अगला प्रश्न है तोत्तो चान, ठीक है, तोत्तो चान हिंदी, तोत्तो चान का हिंदी में अनुवाद क्या है? अपूर्व अनुभव, अद्भुत अनुभव। तोत्तो चान का हिंदी में अनुवाद क्या किया गया है? और चारों ऑप्शन जो दिए गए हैं, अपूर्व अनुभव, अद्भुत अनुभव, विशाल अनुभव, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब यहाँ पर तोत्तो चान, सही जवाब है ऑप्शन ए अपूर्व अनुभव। अगला प्रश्न है, अपूर्व अनुभव के संदर्भ में सही है।
यह मूलतः जापानी भाषा में लिखी गई है। इसका अनुवाद याज्ञिक कुशवाहा ने किया है। इसका मूल नाम तोत्तो चान है। उपरोक्त सभी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कि उपरोक्त सभी ऑप्शन दिया गया है, तो इस तरीके से सही जवाब ऑप्शन डी हो गया। लेकिन आपको आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से याद रखना है कि अपूर्व अनुभव जो है वो जापानी भाषा में मूल रूप से लिखा गया है। इसका अनुवाद किया गया है याज्ञिक कुशवाहा द्वारा और इसका मूल नाम क्या है? तोत्तो चान है, जो कि हिंदी में अनुदित होकर आया अपूर्व अनुभव नाम से। अगला प्रश्न है कि तरुवर फल नहीं खाते हैं, सरवर पियहि न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति संचय सुजान। इसमें से कौन सा छंद है? तो पहले तो आपके दिमाग में आ गया होगा कि ये रहीम से लिया गया है और आपके पुस्तक में और रहीम और आगे लिखा हुआ है उसका नेचर भी लग, लि, लिख दिया हुआ है रहीम के फला। अब बताना है आपको, बस ध्यान में रखना है। कई बार क्या होता है कि जल्दीबाजी में हम नहीं ध्यान रखते हैं। तो रहीम का क्या है, ये जो पंक्तियां दी गई हैं, ऑप्शन दिया गया दोहा, सोरठा, कवित, सवैया। तो इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन ए दोहा। अगला प्रश्न है, वसंत भाग दो में संकलित कंचा पाठ किस विधा में है? कहानी, उपन्यास, नाटक, संस्मरण। तो कंचा किस विधा में है? सही जवाब हो गया ऑप्शन ए कहानी। अच्छा, ये कहानी तो है, हिंदी में कंचा नाम है, लेकिन ये दक्षिण भारतीय भाषा से इसका अनुवाद भी किया गया है, तो उस अनुवाद को भी ध्यान में रखिए। मूल रूप से ये हिंदी में नहीं बल्कि अनुदित है, क्योंकि एनसीईआरटी में आप देखेंगे कि पूरा भारत को शामिल करने का प्रयास किया गया है, मतलब उत्तर से लेकर दक्षिण और पश्चिम से लेकर पूरब तक। अगला प्रश्न है कि अप्पू किस कहानी का पात्र है? अप्पू, अप्पू किस कहानी का पात्र है? ऑप्शन दिया गया है ईदगाह, गोली डंडा, कंचा, एक तिनका। तो अप्पू जो है वो ऑप्शन सी कंचा कहानी का पात्र है। अगला प्रश्न है, एक तिनका नामक रचना किस विधा में है? कहानी, उपन्यास, नाटक, कविता। तो एक तिनका जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तुरंत आपके दिमाग में इसका इस किस विधा में वो आ गया होगा। सही जवाब है ऑप्शन डी कविता। और किसकी कविता है ये भी आपके दिमाग में आ गया होगा। मैंने संकेत कर दिया है, एच लिख दिया, थोड़ा सा आप लोग जान जाइए। अगला प्रश्न है, ऐंठता तो किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। उपरोक्त पंक्तियां किसकी हैं? महादेवी वर्मा, मैथिली शरण गुप्त, हरिऔध, केदारनाथ अग्रवाल। तो ये जो पंक्तियां ली गई हैं, सही जवाब है ऑप्शन सी हरिऔध की। और एक तिनका नाम से जो कविता है आपके पाठ्यक्रम में लगी हुई है, उसी से ये पंक्तियां उठाई गई हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से असंगत युग्म छांटिए। इसी टाइप से क्वेश्चन वर्तमान समय में एनसीईआरटी आ रहे हैं आपके केवीएस में। तो निम्नलिखित में से असंगत क्या है? ऑप्शन दिया गया है कि ढोकला गठिया गुजराती से, पाव भाजी मुंबई, छोले कुलचे दिल्ली, पेठे नमकीन अलीगढ़। तो इसमें से असंगत कौन है? सही जवाब है ऑप्शन डी। पे, पेठे नमकीन का संबंध किससे है? अलीगढ़ से न होकर किससे? आगरा से है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। बाकी ऊपर के तीनों ऑप्शन क्या है? सही है। तो उसी पैटर्न पर है जिस पर कि केवीएस टीजीटी और पीजीटी का अभी एलडीसी का एग्जाम हुआ है। आगे बात करते हैं कि खान पान की बदलती तस्वीर के लेखक कौन है? खान पान की बदलती तस्वीर के लेखक कौन है? ऑप्शन दिया गया है प्रयाग शुक्ल, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद। तो इसका सही जवाब आप लोगों के दिमाग में तुरंत आने लगा होगा। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है प्रयाग शुक्ल। अगला प्रश्न है कि खान पान शब्द में कौन सा समास है? खान पान और कई बार आप देखते हैं कि व्यवहारिक जीवन में भी आ, बहुत बार प्रयोग किया जाता है कि फला का खान पान ठीक नहीं है। खासतौर से जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं उनका खान पान कई बार बहुत प्रभावित हो जाता है। तो खान पान शब्द में कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास। तो आप देख रहे हैं कि इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, द्वंद्व समास। अगला प्रश्न है, नीलकंठ किस विधा की रचना है? आपके सिलेबस में नीलकंठ लगा हुआ है और वसंत भाग दो में नीलकंठ किस विधा की रचना है? ऑप्शन दिया गया है रेखा चित्र, संस्मरण, कहानी, नाटक। तो ये क्या है? रेखा चित्र है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। आगे बात करते हैं कि नीलकंठ रेखा चित्र में नीलकंठ किस पक्षी का नाम है? बिल्ली, मोर, तीतर, मोरनी। तो ये क्वेश्चन देखने में आपको छोटा लग रहा है लेकिन है बहुत ट्विस्ट लिए हुए। नीलकंठ जब तक इस रेखा चित्र को अच्छे से नहीं पढ़ेंगे तब तक थोड़ा समझ में नहीं आएगा। अनुमान से आप लगा सकते हैं, लेकिन बी और सी डी को लेकर आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन सही जवाब है ऑप्शन बी, मोर को नीलकंठ नाम दिया है महादेवी वर्मा ने। अगला प्रश्न है कि महादेवी वर्मा ने अपने रेखाचित्र नीलकंठ में अपनी बिल्ली का नाम क्या बताया है? और उसमें एक बिल्ली का जिक्र उन्होंने किया है जिसका नाम उन्होंने ब्रैकेट में लिखा हुआ है। ऑप्शन दिया गया है चित्रा, सुचित्रा, निर्मला, उर्मिला। तो उस बिल्ली का क्या नाम है? सही जवाब है ऑप्शन ए चित्रा। इसको नोट करिए आप सभी आगामी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से।
अगला प्रश्न है कि मोर का नाम नीलकंठ किस कारण से रखा गया था? नीलाभ ग्रीवा, ग्रीवा के कारण, हवा में चंचल कलगी के कारण, पंखों की श्याम श्वेत पत्र लेखा के कारण, मंथर गति के कारण। चार ऑप्शन दिए गए हैं और नीलकंठ नाम क्यों पड़ा था? सही जवाब है ऑप्शन ए, नीलाभ ग्रीवा के कारण, यानी कि उसकी जो गर्दन थी वो क्या थी? नीली थी। ठीक है, ग्रीवा मतलब गर्दन, इसीलिए कई बार शंकर जी को भी नीलकंठ कहा गया है। आगे बात करते हैं हम कि महादेवी वर्मा ने अपने रेखा चित्र में मोरनी का नामकरण राधा किस कारण से करती हैं? छाया के समान रहने के कारण, लंबी धूप जाए गर्दन के कारण, मंथर गति के कारण, हवा में चंचलता के कारण। तो मोरनी का नाम राधा क्यों पड़ा था? अब आप लोगों के यहाँ पर क्लियर हो रहा होगा कि जो मोर है इस रेखा चित्र में वो नीलकंठ है और जो मोरनी है वो उसका नाम है राधा। अब किसके क्यों पड़ा राधा इसका नाम? तो सही जवाब है ऑप्शन ए, छाया के समान रहने के कारण। अगला प्रश्न है, नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय ऋतु कौन सी थी? नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय ऋतु कौन सी थी? ऑप्शन दिया गया है शरद ऋतु, वर्षा ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वसंत ऋतु। सही जवाब है ऑप्शन बी, वर्षा ऋतु। जब आप इस पूरे रेखा चित्र को पढ़ेंगे तो और चीजें क्लियर हो जाएंगी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से असंगत युग्म छांटिए। कजली कोयल, कुब्जा घायल मोरनी, चित्रा बिल्ली, नीलकंठ मोर। तो यानी कि आप देख रहे हैं कि ये नीलकंठ पाठ से ही आधारित यहाँ पर एक क्वेश्चन बनाया गया है। तो कौन सा असंगत है? तो आप देख रहे हैं कि नीलकंठ मोर है, आप पहले ही देख लिए। चित्रा बिल्ली का नाम, ये दोनों तो कंफर्म है आपको। कुब्जा घायल मोरनी, थोड़ा सा कुब्जा का आप अर्थ निकालेंगे तो निकाल सकते हैं, घायल मोरनी का नाम दिया गया। कुब्जा मतलब जो आ, किसी न किसी रूप में दिव्यांग टाइप का है, इसमें घायल मोरनी है, इसका एक पैर टूट गया है। कजली जो यहाँ पर है वो किसके लिए है? वो है कुतिया के लिए प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो कोयल नहीं है बल्कि कजली नाम कुतिया का है। ठीक है, तो ऑप्शन ए क्या हो गया, सही जवाब हो गया। तो इसी तरीके से आपको क्वेश्चन देखना है और आराम से परीक्षा में हल करना है। अगला प्रश्न है कि बरसे बदरिया सावन की, सावन की मनभावन की, उपरोक्त पंक्तियां किसके द्वारा लिखी गई हैं? ऑप्शन दिया गया है महादेवी वर्मा, सुमित्रानंदन पंत, मीराबाई, सुभद्रा कुमारी चौहान। तो इस पंक्ति को देखने के बाद तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा कि इसको तो हमने मीराबाई के संदर्भ में पढ़ा था। ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा।
अगला प्रश्न है कि वसंत भाग दो के अंतर्गत मीराबाई ने किन दो परिस्थितियों का चित्रण किया है? यानी कि दो परिस्थितियों या फिर समयों की का चित्रण किया है। ऑप्शन दिया गया भोर और बरखा, भोर और जाड़ा, भोर और गर्मी, बरखा और भोर। तो वसंत भाग दो में मीराबाई के पद लगे हुए हैं कुछ, और उसमें दो स्थितियों का उन्होंने चित्रण किया, जिसमें सही जवाब है ऑप्शन ए, पहले भोर का है फिर बरखा का है। अगला प्रश्न है, गौवन के रखवारे का शाब्दिक अर्थ है गायों का पालन करना, गांव की रखवाली करना, गायों को चराना, या इनमें से कोई नहीं। तो गौवन के रखवारे सही जवाब हो गया ऑप्शन ए, गायों का पालन करना या रखवाली करना। ठीक है, गायों से संबंधित है, गौवन शब्द जो आया है वो गायों के लिए आया है। अगला प्रश्न है कि वीर कुंवर सिंह में देशभक्ति एवं स्वाधीनता की भावना किसने जगाई थी? यानी कि वीर कुंवर सिंह, जिनका संबंध अगर आप इतिहास पढ़ते होंगे तो आरा, और आरा में भी जगदीशपुर नाम का एक जगह है, वहां से जोड़ा जाता है, और अठारह सौ सत्तावन में इनका इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो किसके माध्यम से इनके अंदर देशभक्ति और स्वाधीनता की भावना जागी या फिर आई? ऑप्शन दिया गया बसुरिया बाबा, असुरिया बाबा, जगदीशपुरिया बाबा, अघोरिया बाबा। तो चार बाबाओं की यहाँ पर कैटेगरी बताई गई है। सही जवाब हो गया ऑप्शन ए, बसुरिया बाबा नाम से एक संत थे जो कि जगदीशपुर में थे और उन्हीं से वीर कुंवर सिंह को देशभक्ति एवं स्वाधीनता की बात सम, समझ में आई और उनके अंदर ये भावना जग गई। अगला जो प्रश्न है कि सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से किसका संबंध नहीं रहा है? ऑप्शन दिया गया वीर कुंवर सिंह, बेगम हजरत महल, बहादुर शाह जफर, सुमंगल पांडे। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से किसका संबंध नहीं रहा है हमें बताना है। सही जवाब हो गया ऑप्शन डी, सुमंगल पांडे। यहाँ पर क्या होना चाहिए था, मंगल पांडे अगर होता तो ये भी ऑप्शन क्या होता, सही हो जाता, लेकिन बाकी जो ऊपर के हैं तीनों सही हैं। ऑप्शन डी क्या हो गया, गलत हो गया, क्योंकि नाम है गलत है। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है कि हॉकी के सुप्रसिद्ध खिलाड़ी धनराज पिल्ले जब 35 वर्ष के हो गए थे तो उनका एक साक्षात्कार निम्नलिखित में से किसने लिया था? ऑप्शन दिया गया अंकिता पांडे, सुनीता पांडे, विनीता पांडे, श्वेता पांडे। तो धनराज पिल्ले का इंटरव्यू आपके पाठ्यक्रम में छपा हुआ है। सही जवाब है ऑप्शन सी, विनीता पांडे ने धनराज पिल्ले का इंटरव्यू लिया है। अगला प्रश्न है कि दक्षिण अफ्रीका से वापस आने पर महात्मा गांधी ने किस स्थान पर एक आश्रम की स्थापना की थी? सूरत, अहमदाबाद, दिल्ली, कोलकाता। तो द, जब दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी वापस आए तो उन्होंने अहमदाबाद में एक आश्रम की स्थापना की थी।
अगला प्रश्न है, अनुमानित शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? अनुमानित शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा है? ऑप्शन दिया गया नित, इत, अनुमानित। तो सही जवाब हो गया इसका ऑप्शन बी, इत प्रत्यय लगा हुआ है अनुमानित। अगला प्रश्न है कि सावधान मेरी वीणा में चिंगारियां आन बैठी हैं, टूटी हैं, मिराजबे अंगुलियां दोनों मेरी ऐठी हैं, उपरोक्त पंक्तियों के कवि कौन है? ऑप्शन दिया गया माखनलाल चतुर्वेदी, मैथिली शरण गुप्त, बालकृष्ण शर्मा नवीन, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो इन पंक्तियों को आपने देखा होगा, तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा कि हमने फला चैप्टर में इसको पढ़ा है। सही जवाब है इसका ऑप्शन सी, बालकृष्ण शर्मा नवीन इन पंक्तियों के कवि हैं और इनकी जो कविता है उसका भी नाम आगे आपको पता चल जाएगा। अगला प्रश्न है कि विप्लव गायन किसकी कविता है? ऑप्शन दिया गया माखनलाल चतुर्वेदी, मैथिली शरण गुप्त, बालकृष्ण शर्मा नवीन और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो विप्लव गायन से वो भी पंक्तियां ली गई थी ऊपर जो दी गई हैं, और इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, बालकृष्ण शर्मा नवीन। तो एक इस तरीके से हमने कुल सत्तावन प्रश्नों पर आप सभी से बातचीत की। उम्मीद है कि ये सत्तावन सवाल आपके को बहुत अच्छे लगे होंगे। आपकी तैयारी के दृष्टिकोण से आपके दोहरा हुआ होगा, रिवीजन हुआ होगा और आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ा होगा। और इसमें से अगर सात आठ सवाल भी आ जाते हैं तो इस प्रैक्टिस सेट की एक तरीके से सफलता मानी जा सकती है। तो आप सभी लगातार तैयारी करते रहिए। हम आपकी परीक्षा के पहले इतना विश्वास दिलाते हैं कि पूरी जो महत्वपूर्ण किताबें हैं उन पर हम प्रैक्टिस सेट लेकर आएंगे और जो भी आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण रहेगा उस पर भी लिखित रूप से शॉर्ट नोट्स लेकर भी हम आने की कोशिश करेंगे। तो लगातार जुड़ते रहिए और अपनी तैयारी करते रहिए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।